हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स देखिए, अभी सुबह का टाइम हो रहा है और मैं नहा धो के यहाँ पे सारे काम कर ली थी और अभी ज़्यादा आज मैं जल्दी ही काम ख़त्म कर ली थी और सुबह बस नहा ली हूँ मैं। और सुबह नहाने की वजह से ठंड भी लग रही है। मैंने सोचा ना थोड़ा सा अपने बालों को सुखा लेती हूँ, लेकिन आ, क्योंकि मेरे गले में ना ठंड लग गई थी तो मेरा कैसे आवाज़ बैठ गया था कुछ दिनों से। थर्टी परसेंट भी सूख जाएँगे तो फिर मैं नेचुरली फिर सूख जाएगा, वो टाइम नहीं लगेगा फिर। ये हेयर ड्रायर मुझे बहुत अच्छा लगा है क्योंकि इसमें Cool Shot Button दिया गया है और तो जैसे गर्म हवा भी बहुत लोगों को नहीं पसंद होता है, बाल उसमें डैमेज होने का डर रहता है। तो ये अगारो का H D twelve fourteen premium hair dryer जो कि फोर्टीन हंड्रेड वाट मोटर का आता है और इसमें थ्री टेम्परेचर सेटिंग भी हमें मिलती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी इस हेयर ड्रायर को लेने में इंटरेस्टेड है तो इसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप अमेज़ोन से ले सकते हो। ये ज़्यादा महंगा भी नहीं है, सिर्फ एक हज़ार का है। उसके बाद मैं चली जाती हूँ थोड़ी देर धूप में, फिर वहाँ से आऊँगी। फिर आ, मतलब कि बच्चे नहीं हैं घर में तो फिर स्कूल गए हैं, फिर बस मैं नाश्ता वगैरह अपना लेकर ही छत के ऊपर जाऊँगी।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर ना मैं छत के ऊपर आई थी और ये देखिए यहाँ पे कितने बड़े बड़े तुरई हुए हैं। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ है, ये देखिए यहाँ है, और एक और था यहाँ पर बहुत बड़ा सा था। ये देखिए फ्रेंड्स एक यहाँ पर है और उधर की साइड दो है, तो उन्हें भी मैं तोड़ लूँगी। फिर ये ना ज़्यादा बड़े हो जाएंगे तो फिर ये खाने में अच्छे नहीं लगेंगे, फिर वो ख़राब हो जाएंगे। अगर ज़्यादा बड़े हो जाएंगे ना फिर उनको ना मुझे फेंकना ही पड़ेगा। एक तीन है नीचे और यहाँ पे तीन है, तो इन तीनों को मैं तोड़ लूँगी। चाकू भी लेकर आई हूँ, तो जल्दी से इनको मैं कट करती हूँ।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने बहुत सारी चीज़ें का यहाँ पे मैंने लगाया हुआ था और ये बरसात के टाइम ही मैंने लगाया हुआ था। और इतने दिनों से मैं ना बहुत इंतज़ार की कि मेरे बहुत सारी चीज़ें होगी, लेकिन नहीं हुई फ्रेंड्स। और जो हो रही है ना वो है ये तुरई, और इससे मुझे बहुत संतुष्टि मिली है कि चलो खाने भर तो निकल ही आई है। और ये पता है बाहर से ना मेरा बालकनी इतना अच्छा लगता है ना, पूरा वो हरियाली दिखता है पूरा बालकनी ना। और जो तुरई में जो येलो कलर के फूल खिलते हैं ना, उससे भी बड़ा अच्छा लगता है। और ये देखिए यहाँ पे मेरे बालकनी में कितने सारे गेंदा फूल ये सब खिले हुए हैं, जबकि मैं रेगुलर ही इसको तोड़ती भी हूँ मैं। और यहाँ पे जितने भी तुरई है उनको मैं एक एक करके सबको ही तोड़ लूँगी। और यहाँ पे मैं ढूंढ रही थी कि कहीं एक आध उधर भी तो ना है जो मेरे नज़रों से बचा हुआ है, तो नहीं था फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे बच्चे भी ना देखते ही रहते हैं, नीचे से भी दिख ही रहा था।
पहले तो मैं सोची कि ये तीन से ही मेरा आज का सब्ज़ी बन जाएगा, तो तीन मैंने तोड़ लिया, लेकिन नीचे भी तीन थे और ऐसी ऐसी जगह पर थे ना फ्रेंड्स कि मैं बाइक पे चढ़ के मैं तोड़ी हूँ, कुर्सी लगाकर मैंने तोड़ा है। तो इधर नीचे तीन थे और ऊपर बालकनी में तीन थे, तो मैंने सोचा कि अभी तोड़ने बैठी हूँ तो तोड़ ही लेती हूँ और मैं तीन ही बनाऊँगी और तीन मैं किन्हीं को दूँगी, तो तीन उनका हो जाएगा। तीन तो वैसे किसी को देना नहीं चाहिए पर मैंने दे ही दिया, अभी मेरे ख्याल में आया, लेकिन कोई बात नहीं, खाने पीने के चीज़ों को लेकर नहीं आ, जाता है। छः था तो फिर मैंने कहा कि तोड़ लेती हूँ, नहीं तो ज़्यादा बड़े हो जाएंगे तो फिर वही बेकार हो जाएगा।
और फ्रेंड्स देखिए अभी मैं जा रही हूँ सब्जी कट करने के लिए, और ऊपर थे ना तो ऊपर इतनी ठंडी लग रही थी, धूप में तो गर्मी ही लग रही थी, नीचे आई ना तो नीचे तो ठंड लग रही है और अच्छी खासी ठंड लग रही है। अभी मैं सब्जी कट कर ले रही हूँ, तीन मैं बना रही हूँ, तीन मैं रख दूँगी और ज़्यादा हो जाएगी इसलिए, क्योंकि बच्चे हैं ना अभी ये खाते हैं खाते हैं लेकिन अभी ना खा खा के बोर हो गए। जब नई न्यू न्यू सब्जी आती है ना कोई भी सीजन में तो वो लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। अब तो ये वाला तो इसीलिए मैं अभी एक शाम को बचेगा तो कोई नहीं खाएगा, इसीलिए अभी जितना ख़त्म हो जाएगा उतना ही मैं बना रही हूँ। चना नहीं है मेरे घर में, नहीं तो चना अगर इसमें डालते हैं ना तो अच्छा लगता है, पर अभी चना है नहीं तो इसमें मैं बस दो आलू मिक्स कर दूँगी बस, क्योंकि ये ऐसे सिंपल अच्छी नहीं लगती है। या फिर चने की दाल है तो चने की दाल तो है पर मैंने भिगोई नहीं है, तो अभी बस इसको ऐसे ही बनाऊंगी।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं ना इसको छील ली है, धो ली है, अब मैं इसे कट कर ले रही हूँ। और यहाँ पर ना मैं चाकू से ही कट कर ले रही थी और फिर आ, मैंने करीब एक मैंने कट कर लिया। उसके बाद मेरे ख्याल में आया कि चलो मैं वो ले लेती हूँ चॉपर, क्योंकि जब भी मैं ऐसे कट करती हूँ ना आप सबके कमेंट भी आते कि दी आपके पास चॉपर है तो यूज कीजिए, और उसका इस तो फिर ऐसे करके तो मेरे पास तो ये है और मैं इसका यूज भी करती हूँ, लेकिन क्या करूँ आदत से मजबूर हूँ। जैसे हम लोग छोटे से बड़े हुए हैं बिना चॉपर में रख ऐसे हाथ से ही कटिंग कर लेते हैं, तो आदत नहीं है जल्दबाजी में हाथ से ही कट कर लेती हूँ। लेकिन चॉपर में बहुत आरामदायक लगता है किसी कोई भी सब्ज़ी कट करने में, और इजी रह जाता है, हाथ में कटने का डर भी नहीं रहता है। और बहुत जैसे कि हाथ से अगर हम कट करेंगे ना उसका आधा टाइम इसमें लगता है, तो मैं भूल जाती हूँ या, या फिर आदत मेरी बन ही नहीं रही है।
हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए अभी ना मैं जा रही हूँ वोट देने, क्योंकि आज है बीस तारीख और हमारे यहाँ पे ना इलेक्शन है, तो मैं जा रही हूँ अपना वोट देकर आती हूँ। और अभी दोपहर का टाइम हो रहा है, तीन बज गए हैं,
सुबह नहीं गई मैं क्योंकि सुबह बहुत बहुत भीड़ थी। तो जो लोग जा रहे थे ना तो हम लोग कॉल करके पूछे कि भीड़ है कि नहीं तो फिर वो लोग बोले भीड़ है। तो अभी तीन बज गया है और ये क्या बिंदी है ये। तो भीड़ था ना, इसी वजह से हम लोग अभी जा रहे हैं। अभी खाली हो गया है। सात बजे से वोट स्टार्ट है तो अभी मैं जा रही हूँ ना अपना वोटर आईडी निकाल के फिर मैं जाऊँगी। तो पहले मैं
ये देखिए फ्रेंड्स, वोट देकर मैं आ गई थी और मैं आई थी यहाँ पर एक फुटवेयर मुझे लेना था अपने लिए कहीं आने जाने के लिए ही अच्छा लेना था। पर यहाँ पे मुझे बड़ी मुश्किल से मैं काफ़ी देर, आधे घंटे मुझे करीब हो गया, मुझे पसंद ही नहीं आ रही है। सारी अच्छी रहती है, लेकिन मेरे पैर ऐसे हैं ना आ, मेरे पैर ना बहुत चौड़े हैं तो मुझे बहुत दिक्कत होती है। और एक तो साइज़ का प्रॉब्लम है क्योंकि लेडीज़ का जो सबसे लास्ट साइज़ रह जाता है ना फोर्टी और फोर्टी वन और आठ नंबर ऐसे वो मेरी साइज़ आती है। हम लोग घर आ गए थे और बच्चों के लिए मैं लेके आई थी समोसे। समोसे तो आ, मैं बच्चों के लिए जलेबी लेकर आई थी और आदित्य खाएगा समोसे, उसको समोसे खाने थे तो फिर मैंने समोसे उसके लिए ले आई और आसी और अयांश के लिए जलेबी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब जाके मैं मिल रही हूँ आप सभी से और अभी देखिए शाम के बज गए हैं छः छः बजे हमारे यहाँ पे अंधेरा हो गया और अभी बस मैं बर्तन धो के यहाँ पर बैठी हूँ, ठंड लग रही है मुझे तो मैंने स्वेटर पहन लिया है। मैं तीनों बच्चों को छोड़ के गई थी ना उधर से, फिर आई और अयान सोया हुआ था, फिर मैं उसको आके खाना खिलाई। दोपहर में वो खाना खाया ही नहीं था। वहाँ पर जब मैं वोट देने गई थी ना, वहाँ पर भी भीड़ था। हला नहीं करो वो तो वहाँ पर भी भीड़ था। लेडीज़ वाले लाइन में तो भीड़ नहीं था, पर जेंट्स वाले में था, तो इनको टाइम लग गया और बस अब फिर आके घर का मैंने काम निपटाया। फिर मैंने सोचा कि चलिए आप सभी से बातें कर लेती हूँ। और मैंने सैंडल लिया ही नहीं क्योंकि मेरी साइज़ की नहीं आई और वहाँ पे ना आ, मतलब कि बड़ी मुश्किल से एक डिज़ाइन वो पसंद आई थी। और जैसे कि ना मैं, मेरा जो पैर है ना इतना वो है, फैला हुआ है सूप के जैसे, तो मेरे पैर में जुत्ती वगैरह नहीं ठीक आती है, फिर मेरे पैरों में दर्द हो जाता है। पतला पैर रहता है ना तो ठीक रहता। तो सैंडल के साथ तो मेरे बहुत ये सब सोच समझ के लेना पड़ता है मुझे। और फ्रेंड्स मैंने तो वोट दे दिया, ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ है, ये देखिए। और ना बहुत लोग अपने मनपसंद विधायक को जिताना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स मैं ना आ, मैं वोट मैंने दिया है वो बीजेपी को। हमारे यहाँ पे ना बीजेपी का वो नहीं था, मतलब जब मैं वोट देने गई थी ना तो वहाँ पे कमल का छाप नहीं था। वहाँ पे ना जैसे जिस जिस आ, वो पार्टी का गठबंधन है ना हमारे यहाँ पे, तो उनका था।
तो उसका मैंने वोट दे दिया है। तो वो बीजेपी को ही वोट गया है मेरी तरफ़ से। और मैं हर साल बीजेपी को ही दे देती हूँ, क्योंकि अब मुझे कुछ समझ में नहीं आता है किसको दूँ, कोई है ही नहीं। और यहाँ पे ज़्यादा जैसे कांग्रेस है तो वो लोग कुछ यहाँ पे काम ही नहीं किए हैं। बीजेपी भी उतना काम नहीं किया है, लेकिन बीजेपी का दो तीन पॉइंट ना मुझे अच्छा लगता है। जैसे कि वो ना जैसे सिलेंडर सिलेंडर सब जगह इंडिया में मतलब विलेज एरिया में वो सिलेंडर पहुँचाए हैं। और उसके बाद एक ये और जो आवास योजना है, जो इंदिरा आवास मिलता है ना, हमारे गाँव में बहुत लोगों को मिला है ज़रूरतमंद को तो वो है। तो कुछ ना किया है पार्टी ने, लेकिन कुछ किया है तो वो सही है, दिखा है उनका काम मुझे। और मेरा तो राइट है, मैं किसको चुनूँ, किसको ना चुनूँ। तो जीतेगा कि कौन जीतेगा अभी तो कुछ पता ही नहीं किसकी पार्टी बनेगी झारखंड में, लेकिन मैंने तो अपना वोट दे दिया है और मैंने आप सभी को बता दिया। अब मेरे हस्बैंड किसको दिए हैं, अब तो रिज़ल्ट आ ही जाएगा कुछ दिनों में, फिर पता चलेगा। और इतने सा, सारा वादा किए हैं ना वही बीजेपी लोग जो यहाँ से गठबंधन किए हैं, तो इतना वादा किया है कि जीत जाएँगे तो ये करेंगे, वो करेंगे, ये देंगे। और जो सबसे अच्छा वादा तो मुझे ये लगा ना कि वृद्धा पेंशन जो एक हज़ार मिलता था तो वो बढ़ा के पच्चीस सौ कर देंगे, तो अच्छी बात है, पच्चीस सौ कर देंगे तो बहुत अच्छा है। वृद्धा पेंशन में वृद्धि होगी तो बहुत ज़रूरतमंद को लाभ होगा इससे। अब देखते हैं करते कि नहीं। बहुत सारे वादे, पचास वादे करके आए हैं फ्रेंड्स। और ये गए थे मेरे हस्बैंड, तो वीडियो मैंने देखा था उनके मोबाइल पर, बहुत सारे वादा किया है, लेकिन पूरा करे तब तो। लेकिन उसमें से अब सिर्फ पाँच वादे पूरा कर देंगे ना तो वो भी काफ़ी है। तो फ्रेंड्स इस video को यहीं पर मैं एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अभी तक मेरे चैनल को SBSCRIBE नहीं किए तो प्लीज़ SBSCRIBE कीजिएगा।